हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग और स्वागत है आपका Aaj Ki Tazaa Khabar में। आज है 5 जून और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग हिंदू और indianexpress के एडिटोरियल्स को डिस्कस करते हैं। तो आप लोग बहुत ही खुश होंगे मेरे ख्याल से कि चूँकि एडिटोरियल वापस से आ गया है। तो वापस स्टार्ट करने के दो रीजंस हैं। पहली चीज़, जो पेंडिंग वर्क था वो डिस्ट्रीब्यूट हो गया है बहुत सारे लोगों में, तो उस कारण से मेरे पे लोड कम हुआ है, तो ऑब्वियसली अब मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी एडिटोरियल एनालिसिस को बनाने में, पहली चीज़। और दूसरी चीज़, बंद होने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि बहुत सारे लोग देखते हैं, ठीक है। तो इसीलिए मैं आप लोगों से कहता हूँ, आप लोगों से हर बार रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग कमेंट सेक्शन में अपना रिस्पॉन्स दीजिए, वीडियोज़ को लाइक करिए, तो इसी से पता चलता है कि आखिर लोग देख रहे हैं या नहीं देख रहे हैं। और अगर नहीं देख रहे होते तो ऑब्वियसली मोटिवेशन खत्म हो जाता है। तो thank you so much, बहुत सारे लोगों ने मैसेज किया और उसके लिए बहुत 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 धन्यवाद आप लोगों का। और मैं कोशिश यही करूँगा अब से कि जितनी जल्दी हो सके एडिटोरियल को अपलोड कर दूँ, और उससे होगा क्या कि बाकी जो लोग एडिटोरियल एनालिसिस करते हैं, मान लेते हैं अगर वो 7 बजे 8 बजे करते हैं तो उससे पहले आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आप अर्ली बर्ड की तरह एक तरह से मान के चलो। और मैं कल से, मेरी आज से ही एक तरह से रहेगी ड्यूटी रहेगी कि मैं पहले से पहले अगर हो सके तो एडिटोरियल तो पोस्ट कर ही दूँ, ठीक है। न्यूज़ एनालिसिस भले थोड़ा डिले हो जाए पर एडिटोरियल आपको सबसे पहले मिलेगा, इसकी गारंटी मैं आपको दे सकता हूँ अब, ठीक है। क्योंकि 4 बजे मेरे पास न्यूज़पेपर आता है, तो 4 बजे के बाद मुझे करीब 30 to 45 minutes लगता है पढ़ने में, और उसके बाद अंडरलाइनिंग करके फिर अपलोड करना है, और फिर वीडियो बनाने में करीब 30 to 40 minutes लग जाते हैं। तो वही है, मतलब इन टोटल अगर आप देखोगे तो आपको 6 बजे तक मिल जाना चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा कोट है, और यह कोट जो भेजा है यह शिवानी ने भेजा है, so thank you so much Shivani. और इसको हम लोग इसलिए यूज़ कर रहे हैं आज क्योंकि आज हम लोगों को पता है कि आज वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है। तो हमारा आज का थीम क्या है, तो हमारा थीम है टाइम फॉर नेचर। इसको याद रखिएगा, एग्जामिनेशंस में आएगा, ठीक है। तो टाइम फॉर नेचर है, और हमारा कोट क्या है, the environment is everything that isn't me. और यह किन्होंने बोला है, तो यह अल्बर्ट आइंस्टाइन ने बोला है। तो आप समझ सकते हैं कि एनवायरनमेंट की इंपॉर्टेंस कितनी ज़्यादा है और हमें कंजर्व करने की कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। और अगर आप प्रेजेंट सिनेरियो देखोगे तो जो पैंडेमिक हुआ है यह भी हमारी ही गलती है, ठीक है। इसका रीज़न आपको पता चल जाएगा, एक एडिटोरियल बहुत ही अच्छा खासा आया है, तो उसको जब हम लोग डिस्कस करेंगे तो उसमें आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरह से हमारा ही किया हुआ यह कोविड-19 पैंडेमिक है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं, सबसे पहले हम लोग एडिटोरियल एनालिसिस को शुरू करते हैं। तो बाकियों का पता नहीं कि बाकी लोग खुश हैं या नहीं हैं, पर एक पर्सन जो खुश है, एक पर्सन ही मैं इसको मानता हूँ, एक पर्सन जो खुश है वो है म्यू, ठीक है। आप स्माइलिंग फोटो देख सकते हैं, और ऑब्वियसली मैं खींच नहीं पाया था क्योंकि मुझे रात में ही पता चला कि हाँ चलो फिर से मैं एडिटोरियल एनालिसिस बना सकता हूँ। तो यह देख सकते हैं आप कितनी स्माइलिंग फोटो है। तो चलिए अब हम लोग <laughs> इस स्माइल के साथ हम लोग एडिटोरियल एनालिसिस शुरू करते हैं। तो आज का जो हमारा सबसे पहला एडिटोरियल है वह एक तरह से आप बोलोगे तो GS2 का टॉपिक है, ठीक है, इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर में है। और यहाँ हम देख सकते हैं इसका टाइटल है a chill in US China relations. तो हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि अभी यूएस और चाइना के बीच में जो भी प्रॉब्लम्स है वो कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी है, और अगर कुछ भी होता है, कोई भी एक नई डेवलपमेंट होती है वर्ल्ड सिनेरियो पे, ग्लोबल ऑर्डर में, तो उसमें यूएस और चाइना इन्वॉल्व होते हैं और फिर वहाँ पे मतलब एक दूसरे के बीच में मतलब कीचड़ उछालना चालू हो जाता है। तो आप देख सकते हैं ये चीज़, और हम लोग अभी कंसिडर कर ही रहे हैं। बहुत सारे एडिटोरियल्स में आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि न्यू कोल्ड वॉर का एरा जो है वो आ चुका है ऑलरेडी, और इन दो जो आप देख रहे हैं इन दोनों इकोनॉमीज़ काफ़ी बड़ी इकोनॉमीज़ हैं और दोनों बड़ी इकोनॉमीज़ एक दूसरे के सामने लड़ रही हैं। तो यहाँ पे यह जो पर्टिकुलर एडिटोरियल है यह किन्होंने लिखा है, तो यह वो भी ज़रूरी है, याद रखिएगा हमेशा कि राइटर के ऊपर भी डिपेंड करता है एडिटोरियल, और अगर वो पर्टिकुलर राइटर लिख रहे हैं तो आप मान के चलेगा कि काफ़ी अच्छा वो एडिटोरियल होगा। जैसे विजय गोखले ने लिखा है और यह क्या थे, तो आपको पता होना चाहिए कि यह फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी भी रह चुके हैं और साथ के साथ ये एम्बेसडर भी रह चुके हैं चाइना के। तो आप समझ सकते हैं कि इनको चाइना की कितनी अच्छी जानकारी होगी। इसके अलावा जैसे एक सुहासिनी हैदर मैम है तो उनके भी आर्टिकल्स आते हैं, तो उनकी आर्टिकल्स भी आप ज़रूर पढ़ा करिए अगर वो लिखती हैं तो, ठीक है। और वो चाहे आर्टिकल हो या आपका एडिटोरियल हो, क्योंकि उनके भी एनालिसिस का वगैरह जो होते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं। तो यहाँ पे सब में टॉपिक्स में इन टॉप में हेडिंग में यहाँ पे इन्होंने यह बताया है कि अब यहाँ पे a binary choice between US and China is likely to test India's capacity to maintain a strategic and decisional autonomy. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि हम ऐसा नहीं है कि कोई एक मतलब यूएस के तरफ हो जाएंगे या फिर चाइना के तरफ हो जाएंगे, और यहाँ पे ही इंडिया की कैपेसिटी एक तरह से टेस्ट होने वाली है कि किस तरह से वह एक नई स्ट्रेटेजी बना सकते हैं, मेंटेन कर सकते हैं और साथ के साथ अपना डिसीजनल और जो ऑटोनॉमी है उसको मेंटेन कर सकते हैं, रादर किसी एक कंट्री को फेवर करने की जगह पे, ठीक है। तो अब यहाँ पे इन्होंने बताया है, डिस्कशन स्टार्ट किया है इस तरह से कि अभी अगर आप देखिएगा तो जितने भी अनाउंसमेंट्स हुए हैं on China by the US president Donald Trump, ये एक तरह से इंडिकेट कर रहा है कि अब यूएस और चाइना के बीच में जो पोस्ट कोविड वर्ल्ड है उस सिनेरियो में काफ़ी ज़्यादा जो सिचुएशन है वो ख़राब होने वाली है। अब यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल इन्होंने जो रिसेंट एक तरह से देखोगे आप कि हांगकॉन्ग में जो स्पेशल ट्रेड स्टेटस है वो यूएस लॉ के अंदर में वो छीन लिया है। क्यों छीना है? क्योंकि चाइना में अगर आप देखोगे तो चाइना में हांगकॉन्ग का जो एक नेशनल सिक्योरिटी लॉ है वहाँ पे उन्होंने इंप्लीमेंट करने की कोशिश की है, तो इसके रिटेलिएशन में ही इन्होंने यह स्टेप लिया है। अब इसके अलावा इन्होंने यह तो स्टेप लिया ही लिया है, इसके अलावा क्या किया है कि बहुत सारे चाइनीज़ ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं उन और रिसर्चर्स हैं, उनको मतलब अंदर आने नहीं दिया है यूएस में। क्यों? क्योंकि उनको माना जा रहा है कि उनकी जो टाइज है वो पीपल लिबरेशन आर्मी के साथ है। तो इस कारण से भी एक तरह से आप बोल सकते हो कि रिजेंटमेंट होगा चाइना के अंदर में, क्योंकि दो दो चीज़ें हो गई ना। अब जैसे हांगकॉन्ग का मैटर है तो हांगकॉन्ग का मैटर में यूएस इन्वॉल्व हो रहा है, और साथ के साथ यहाँ पे देख सकते हो आप कि किस तरह से जो भी स्टूडेंट्स आने की कोशिश कर रहे हैं, रिसर्चर्स आने की कोशिश कर रहे हैं यूएस में, तो वहाँ पे भी आप देख रहे हो कि किस तरह से रिस्ट्रिक्शन लग रहा है। तो ऑब्वियसली चाइना क्या कर रहा है, चाइना एक तरह से वार्न करने की कोशिश कर रहा है कि यूएस को, और आगे वही है कि अब होता क्या है कि यूएस में डोनाल्ड ट्रंप स्टेप्स लेते हैं और चाइना फिर रिटेलिएट कर जाता है उसके लिए। तो यहाँ पे अब हम लोग देखते हैं कि कॉम्प्लिसिट इन चाइनाज राइज, किस तरह से यह जो मतलब एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव देखते हैं इन दोनों कंट्रीज़ के रिलेशन का, और इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से बताया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आप माने यहाँ पे अमेरिकन्स को, तो अमेरिकन्स एक तरह से बहुत ही ज़्यादा फैसिनेटेड रहे हैं हमेशा से चाइना के बारे में, और यह कब से है तो 1900s, early 1900 से ही यह चला आ रहा है। और उनको इनका यह कहना होता था कि it was God's work to bring salvation to the Chinese, और ऐसा मानते थे वो जो भी वहाँ पे प्रोटेस्टेंट्स थे, जो प्रोटेस्टेंट मिशनरीज थे। और यहाँ पे आगे इन्होंने वही चीज़ डिस्कस की है कि किस तरह से चाइना एक आगे बढ़ना स्टार्ट हुआ 1930s के एरा में और उसके आगे, और उसके बाद जो भी यूएस की हेजेमनी थी तो इनिशियली उन्होंने क्या किया, उन्होंने वो मान लेते थे यूएस की हेजेमनी और अपना जो भी उनका फ़ायदा होता था उसको आगे परसीव करते थे। पर उसके बाद आगे क्या हुआ कि इनका जो भी नेचर है, इनका जो भी एक्शन है वो चेंज होता चला गया। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि यूएस प्रेसिडेंट्स के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पे जो प्रेसिडेंट थे रिचर्ड निक्सन, तो रिचर्ड निक्सन ने उन्होंने क्या किया, तो उन्होंने इंटरनेशनली एक्सेप्टेबिलिटी दिखाई थी कि जो भी माओ का प्रेजेंस है उसको दिखाने की कोशिश की थी, और 1972 की बात है। उसके बाद जिमी कार्टर है तो उन्होंने टर्मिनेट कर लिया था डिप्लोमेटिक रिलेशन विद ताइवान। तो ताइवान का इशू आप ऑलरेडी जानते हैं कि वहाँ पे चाइना क्या करता है, चाइना उसको कंसिडर करता है कि वो उन्हीं की टेरिटरी है और उनको अपना पार्ट मानता है। पर अगर आप ताइवान को देखोगे तो ताइवान अपने आप को प्रोक्लेम करता है कि वो सेल्फ एक कंट्री है, अलग कंट्री है। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे जिमी कार्टर ने जो स्टेप लिया वो एक तरह से कोशिश की कि चाइना के साथ नॉर्मलाइज किया जाए जो भी रिलेशन है, ताकि ताइवान को अगर इग्नोर कर देंगे तो ऑब्वियसली वो हो जाएगा। और ये 1978 की बात है, पर उसके बाद भी कुछ चीज़ें नहीं बदली। फिर प्रेसिडेंट जॉर्ज H.W. Bush आए, जिसको सीनियर जो बुश भी बोलते हैं, तो उन्होंने एक तरह से जो भी तियानमेन स्क्वायर में जो भी हुआ था 1989 का जो मैसेकर हुआ था, तो उसको उन्होंने क्या किया, उनको washed away the sins of Tiananmen Square in 1989। तो इसको उन्होंने इग्नोर किया और उनको एक तरह से जियोपॉलिटिकल गेन के लिए उन्होंने बोला कि इसको इग्नोर किया जा सकता है, पर उससे भी उनको कोई बेनिफिट नहीं मिला। अब फिर आगे यहाँ पे बिल क्लिंटन का आप देख सकते हो, तो जब वो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट थे तो उन्होंने जो भी बुश ने जो स्टेप लिया था उसको क्रिटिसाइज किया, और फिर उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक तरह से सपोर्ट किया ये चाइना को कि वो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट बन जाए, और यह क्या था, तो at the expense of American business, ठीक है। अब यहाँ पे आगे आप देख सकते हो कि ये सारे स्टेप्स से हुआ क्या, बहुत बारी कोशिश की गई है कि चाइना को एक तरह से अपीज किया जा सके और चाइना को अपने पाले में लाया जा सके, पर ऐसा हो ना पाया। अब आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अब डिस्टिंग्विशिंग इट्स रियल पर्पस, तो यहाँ पे इन्होंने बताया है कि चाइना का पर्पस क्या था और अमेरिका का क्या क्या पर्पस था। तो यहाँ पे इन्होंने स्टार्ट में वही चीज़ बताया है कि चाइना जो है हमेशा से हार्ड नोज्ड रहा है और अनसेंटिमेंटल रहा है यूएस के तरफ, मतलब वो हमेशा से इनडिफरेंट रहा है यूएस की तरफ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी मतलब they have always pursued America with a selfish purpose, तो हमेशा से सेल्फिशली देखते आए हैं, अपना फ़ायदा वो हमेशा से देखते आए हैं। अब चाहे वो अब आप चेयरमैन माओ का एरा देखें या फिर प्रेसिडेंट शी जिनपिंग का एरा देखें, हर में आप देखोगे तो जो यूएस का एक तरह से जो सिनेरियो है वो हमेशा से एक तरह से उनको एग्जिस्टेंशियल थ्रेट रहा है चाइना के थ्रू। और क्यों रहा है ये भी आपको मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे इन्होंने बताया है, पर इसको मैं आपको बता देता हूँ कि दोनों कंट्रीज जो हैं उनके बीच में आइडियोलॉजिकल डिफरेंस है। अब चाइना जो है वो कम्युनिस्ट एक तरह से उनका जो पॉलिटिकल सिस्टम है उसको फॉलो करती है, पर अगर आप देखोगे यूएस का केस तो यूएस क्या करती है, यूएस डेमोक्रेसी को एक तरह से प्रमोट करने का काम करती है और वो टॉर्च बेयरर रह है हमेशा से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो आइडियोलॉजिकल डिफरेंस है यही एक तरह से आप इसको मान सकते हो कि यही जड़ है दोनों कंट्रीज के बीच में जो फाइट होती है वो, ठीक है। तो आपको मेरे ख्याल से इतना पॉइंट तो समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे इन्होंने बताया है कि मतलब किस तरह से यह जो हम लोग इसका मान रहे हैं कि न्यू कोल्ड वॉर एक का सिनेरियो बना हुआ है, इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें सोवियत यूनियन के साथ कंपेयर किया गया है इसको।
और हमें पता है ऑलरेडी कि यूएस का हमेशा से रहा है, सोवियत यूनियन के साथ प्रॉब्लम रही है और उनके साथ कोल्ड वॉर भी हो चुका था। तो वहाँ पे उस केस में क्या था कि यूएस और जो सोवियत यूनियन थे वो एक तरह से इन्वॉल्व थे और काफ़ी ज़्यादा खर्च होता था दोनों साइड से। पर अगर आप यहाँ देखोगे तो चाइना का ज़्यादा खर्च नहीं है, यहाँ पे ज़्यादा यहाँ पे आप इन्वॉल्वमेंट नहीं देख सकते हो। तो यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर पॉइंट मैं बता रहा हूँ ये शायद कल के एडिटोरियल में था, तो वहाँ से मैं आपको सोच के बता रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने बताया है आगे कि सोवियत यूनियन का जो एक तरह से कोलैप्स हुआ उससे भी बेनिफिट मिला चाइना को, और चाइना को एक तरह से जो उनका रिजोल्यूशन था वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होने लगा। और उन्होंने फिर चाइना ने क्या क्या नए नए स्टेप्स क्या क्या लिए हैं, एंटी अगर आप बोल सकते हो एंटी यूएस टाइप्स, तो आप देख सकते हो कि उन्होंने एक तरह से ऑल्टरनेटिव ट्रेडिंग सिस्टम बनाने की कोशिश की है जिसको बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव बोला है इन्होंने। फिर मल्टीलैटरल बैंकिंग सिस्टम की भी बात है, जैसे एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक हो गया या फिर न्यू डेवलपमेंट बैंक हो गया जिसमें इंडिया भी पार्ट है। इसके अलावा आप देख सकते हो कि उनका एक खुद का ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम है जिसको बाइदू बोलते हैं, डिजिटल पेमेंट प्लेटफॉर्म है वीचैट पे और अली पे। इसके अलावा वर्ल्ड क्लास डिजिटल नेटवर्क है जिसको हम हुआवेई 5G बोलते हैं, कटिंग एज टेक्नोलॉजी प्रोसेसेस है इन सनराइज इंडस्ट्रीज और मॉडर्न मिलिट्री फोर्स भी है। तो हम देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा वो एक तरह से टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड है और काफ़ी अच्छी सिनेरियो में है कि जिससे वो यूएस को एक तरह से अच्छा खासा कॉम्पिटिशन दे सके। अब आगे यहाँ पे हम लोग ऑलरेडी देख सकते हैं कि किस तरह से साउथ चाइना सी में वो अपना एक तरह से प्रोग्रेस दिखाने की कोशिश करता आया है हमेशा से, और ऐसा नहीं है कि यह पर्टिकुलर इसी एरिया में करता है, बहुत सारे एरियाज में यह जो है स्टेप लेते आया है। अब LAC का कन्फ्रंटेशन तो हम लोग देख ही रहे हैं जो यहाँ पे इन्होंने इंक्लूड नहीं किया है, ठीक है। तो आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं, आगे इन्होंने जो चीज़ें बोली हैं कि जब यूएस के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप बने हैं, तो डोनाल्ड ट्रंप बनने के बाद ही ये जो भी स्टेप्स लिया जा रहा है चाइना द्वारा, ये ज़्यादा लाइमलाइट में आने लगा है। अब जैसे फॉर एग्जांपल आप देखो तो जो भी ट्रेड प्रैक्टिसेस थे चाइना का, जैसे डेप्ट ट्रैप वाला इशू है तो वो आने लगा सामने। फिर चाइना का जो 5G का इशू है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हो गया। तो आप कह सकते हो कि मतलब ट्रंप जो आए हैं तो उनका एक बेनिफिट यही हुआ है कि चाइना का जो ट्रू पिक्चर है वो सामने आने लगा है। अब यहाँ पे आगे अगर आप पढ़ोगे तो यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि आप कंसिडर कर सकते हो कि यूएस जो है वो ऑलरेडी एट वॉर है चाइना के साथ में, और वही है कि यह जो फ्रंट पे हो रहा है ऐसा कन्फ्रंटेशन नहीं हो रहा है, रादर यह कोल्ड वॉर का ही सिनेरियो बना हुआ है। अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि अब ऐसा नहीं है कि यूएस एकदम फ्रंट टू फ्रंट लड़ भी सकता है, क्योंकि जो अगर आप रशिया का देखोगे सिनेरियो तो रशिया वाला केस अलग था, पर यहाँ पे आप देखोगे तो यूएस और चाइना जो है एक तरह से को डिपेंडेंट है एक दूसरे के ऊपर में। मतलब अगर वो एक पर्सन एक कंट्री जो है वो डिसरप्ट करेगी दूसरे कंट्री को तो उसके ऊपर भी थोड़ा इफेक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पे वही चीज़ बताई है कि अगर यूएस जो है वो देखा जाए तो वो हेवीली डिपेंडेंट है सप्लाई चेन्स ऑफ चाइना का, और अगर चाइना का देखोगे तो China have been unable to break free of the dollar. अब डॉलर से वो अब अलग नहीं निकल पा रहा है, तो इससे हो क्या रहा है, ऑब्वियसली दोनों के बीच में को डिपेंडेंसी है, तो दोनों फंसे हुए हैं और दोनों अगर सामने से लड़ाई करेंगे तो दोनों को इफेक्ट पड़ेगा, तो कोई नुकसान तो चाहता नहीं है।
अब यहाँ आगे आप देखो तो हांगकांग क्वेश्चन के बारे में बताया हुआ है इस तरह से इन्होंने कि किस तरह से आप देख सकते हो कि चाइना जो है वो एक तरह से अपना जो पोजीशन है सिक्योरिटी, नेशनल सिक्योरिटी लॉ के थ्रू वो हांगकांग पे वो एक तरह से इन्फोर्स करने की कोशिश कर रहा है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, चूंकि मैंने आप बहुत बारी बताया हुआ है कि हांगकांग जो बना है और हांगकांग को जो एक तरह से स्पेशल ऑटोनोमस जोन का वो मिला है, दर्जा मिला हुआ है, तो ये कौन से लॉ के हिसाब से मिला है, ठीक है। लॉ का नाम मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अब यहाँ पे इन्होंने इसी चीज़ को डिस्कस किया है कि आप देख सकते हो कि यूएस जो है और वेस्टर्न जो भी अलाइज हैं वो हमेशा से एक तरह से ह्यूमन फ्रीडम के टॉर्च बियरर रहे हैं और कोशिश करते आए हैं, और चाइना क्या कर रहा है, चाइना इन्फोर्स करने की कोशिश कर रहा है हांगकांग के ऊपर में। तो यह एक तरह से क्या हो रहा है, यह जो हांगकांग का इशू है इससे यूएस राइवलरी जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ी रही है। तो ये हो गया एक प्रॉब्लम, और हो सकता है यह जो आइडियोलॉजिकल डिफरेंस है ये आगे भी प्रॉब्लम करे इनको। और इसके अलावा ऐसा नहीं है कि यही एक इशू है, अगर आप देखोगे तो कोविड-19 का जो सिनेरियो है तो इस पर जो ट्रांसपेरेंसी का प्रॉब्लम आया था और जो इश्यूज आए थे, तो इसके कारण भी जो है यूएस बहुत ही ज़्यादा चिढ़ा हुआ है और हमेशा से वो एक तरह से बोलते ही आए हैं कि चाइनीज़ वायरस है, चाइनीज़ वायरस है। तो यहाँ जो प्रॉब्लम है कि अगर वो पहले ही हम लोग को बता देते और बाकी लोग बाकी कंट्रीज़ को इन्फॉर्म करते तो जो भी हम लोग एक प्रॉब्लम सिचुएशन एक तरह से झेल रहे हैं और सारी कंट्रीज़ का जो इकोनॉमी जो कोलैप्स किया है वो सारे सिचुएशन से बाहर निकल सकते थे। तो आगे यहाँ पे इन्होंने वही बताया है। और अब सिनेरियो ये भी है कि अगर जो चाइनीज़ मॉडल का जो शॉर्ट कमिंग है जो उनका एक तरह से इंप्लीमेंट करते हैं वहाँ पे वो एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, अगर उसकी शॉर्ट कमिंग बाहर आने लगी तो जो सिनेरियो है वो और भी ज़्यादा खराब हो जाएगा चाइना के लिए। तो यहाँ पे एंड इन्होंने कैसे किया है, तो यहाँ पे इन्होंने एंड यही किया है कि अगर आप देखिए तो यहाँ पे लाइंस जो है वो ऑलरेडी ड्रॉन आउट होने लगी हैं अमेरिका और अमेरिका के साइड में और चाइना के साइड में। अब यहाँ पे चूंकि दो साइड एक तरह से अलग अलग हो गए हैं तो अब इंडिया के पास बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन होगा लेने के लिए कि वो किसको सपोर्ट करे या फिर किस तरह से अपने आप को इस पर्टिकुलर चीज़ से एक तरह से आइसोलेट करके रखे और नॉन अलाइनमेंट का अपना जो पर्पज़ है वो करते रहे। क्यों, अब देखोगे आप तो इंडिया का नेबर है चाइना, तो ऑब्वियसली वो चाइना के साथ पंगा नहीं ले सकता, और यूएस बहुत ही बड़ा इकोनॉमी है और इंडिया जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट भी है इकोनॉमी पे यूएस के, तो उस केस में अब यूएस से भी वो नहीं ले सकता, एक तरह से पंगा नहीं ले सकता। तो वही है कि अब इंडिया को ज़रूरत क्या है, तो इंडिया को ज़रूरत है कि किस तरह से वो स्ट्रैटेजिक अपना एक तरह से नया स्ट्रैटेजी बनाए और जो भी उनका ऑटोनॉमी है एक जो डिसीजन लेने का उसको किस तरह से वो मेंटेन करता है, यही इंडिया की कैपेसिटी को टेस्ट करेगा। तो I hope आपको यह जो पर्टिकुलर एक एडिटोरियल का डिस्कशन अच्छा लगा होगा क्योंकि काफ़ी डिटेल मैंने किया है। इसके बाद जो नेक्स्ट एडिटोरियल है वो एक तरह से आप बोल सकते हो कि डिफेंस रिफॉर्म्स के ऊपर में है और डिफेंस किस तरह से हमारा फंक्शन कर रहा है अभी प्रेजेंट सिनेरियो में, उसको डिस्कस किया है यहाँ पे इन्होंने। तो इसको मैं एकदम डिटेल में आपको तो नहीं बताऊंगा क्योंकि इसमें बहुत सारे टेक्निकलिटीज हैं जो हमारे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर हाँ इंपॉर्टेंट आपको पॉइंट्स एक ओवरव्यू के फॉर्म में दे देता हूँ, जिससे आपको अगर कोई क्वेश्चन इससे रिलेटेड या डिफेंस रिफॉर्म से रिलेटेड अगर आता है तो आप इजिली उसको टैकल कर सको। तो यहाँ पे आप सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पे स्विस चीज़ का यहाँ पे इन्होंने एग्जाम्पल दिया है और उसके बाद डिफेंस रिफॉर्म्स को उसके साथ एक तरह से एक एनालॉजी बनाने की कोशिश की है। तो यहाँ पे बता रहे हैं यहाँ पे कि अगर आप देखोगे तो holes in the three cheese slices comprising the defence setup must align for a nation to be prepared militarily. तो अगर किसी भी नेशन को, किसी भी कंट्री को अपने आप को प्रिपेयर करना है तो जो भी होल्स हैं in the slices, cheese slices, अब आप चीज स्लाइसेस जानते होंगे उसके अंदर होल्स होते हैं, तो यहाँ पे इन्होंने उसकी एनालॉजी को एक्सप्लेन किया है आगे, तो वो मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे एक तरह से इनका शॉर्ट में ये कहना है कि जो भी पॉलिसीज हैं, जो भी डिसीजन मेकिंग है इंडियन डिफेंस का, तो यहाँ ज़रूरत है कि वो एक साथ अलाइन हो, अलाइन होंगे तभी जाके वो जो भी कंट्री है वो एक तरह से खुद को मिलिटरीली एक तरह से प्रिपेयर्ड मान सकता है। और हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि हम लोग अभी नेपाल के साथ प्रॉब्लम झेल रहे हैं, उसके बाद चाइना तो है ही, और अफगानिस्तान का भी इशू है, और पाकिस्तान तो हमेशा से प्रॉब्लम रहा ही है। तो इतने सारे प्रॉब्लम्स जो हैं इसको एक तरह से इसको हैंडल करने के लिए हमें मिलिटरीली एक तरह से प्रिपेयर्ड होने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। अब यहाँ पे इन्होंने स्टार्ट उसी से किया है, स्विस चीज़ मॉडल के बारे में बताया है इन्होंने। तो पहले मैं आपको बता देता हूँ ये बोलना क्या चाह रहे हैं। तो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि जो स्विस चीज़ मॉडल जो है यह एसोसिएट होता है accidental investigation in an organisation और अ सिस्टम। तो यह जो एक तरह का मॉडल है यह इन्वेस्टिगेशन से ही रिलेटेड है। अब यहाँ पे बता रहे हैं कि यह एक ऐसा सिस्टम है, तो सिस्टम है जिसमें मल्टी डोमेन या लेयर्स होते हैं, और हर लेयर का आप देखोगे तो हर लेयर का कुछ एक शॉर्टकमिंग होता है। अब यहाँ पे आप दीज जो लेयर्स हैं इसको आप विजुअलाइज कर सकते हो मॉडल में as a slices of Swiss cheese. और हमें पता है कि जिसके अंदर होल्स भी होता है, जिसको हम लोग होल्स को इम्परफेक्शंस के फॉर्म में देख सकते हैं। तो जब ये सारे इम्परफेक्शंस एक तरह से अलाइन हो जाते हैं तो यहाँ पे वही है कि जो वीकनेस है वो नलिफाइड हो जाता है। और यहाँ पे बताया जा रहा है आगे कि the holes in every slice align to get a hazard pass through and cause an accident. तो जब ये सारे होल्स जो है वो अलाइन हो जाते हैं, सारे शॉर्टकमिंग अलाइन हो जाते हैं, तो एक्सीडेंट का होने का काफ़ी ज़्यादा चांसेस बन जाता है। तो यहाँ पे इन्होंने इसी स्विस चीज़ मॉडल के बारे में बताया है। अब यहाँ पे जो इंडियन अगर आप देखोगे तो इंडियन डिफेंस के केस में इन्होंने बताया है कि यह जो पर्टिकुलर सिनेरियो है यह उल्टा पड़ता है, रिवर्स में आ जाता है। और पर्टिकुलरली इंडिया के सिनेरियो में नहीं, डिफेंस के केस में यहाँ पे बोल रहे हैं कि यहाँ रिवर्स में अगर आप देखोगे तो यह जो रिवर्स में आ जाता है, किसी भी नेशन का जो डिफेंस प्रिपेयर्डनेस है वो रिवर्स में आ जाता है यहाँ पे। और आगे क्या बोलना चाह रहे हैं यहाँ पे कि इनका कहना है कि जो भी होल्स होंगे वो एक तरह से अपॉर्चुनिटीज़ को डिपेक्ट करेंगे। तो अब यहाँ पे इन्होंने मल्टीपल चीज़ों को बताया है कि किस तरह से, यहाँ पे आप देख सकते हो 3 पॉइंट यहाँ पे इन्होंने बताया है, और यही जो 3 पॉइंट है एक तरह से 3 लेयर के बारे में बताया है। तो पहला पॉइंट है, अगर इंडियन डिफेंस सेटअप के हिसाब से देखिएगा जो 3 स्लाइसेस होंगे, 3 लेयर्स होंगे, वो कौन से कौन से होंगे। तो पहला होगा पॉलिसी मेकिंग अपरेटस, जिसमें आते हैं डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स और मिलिट्री ऑफ डिफेंस, ठीक है। तो यह हो गया पहली चीज कि कौन पॉलिसी बनाने वाला है, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स है और डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस है। दूसरा जो लेयर बनेगा वो है डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट, जिसको हम लोग R&D बोल सकते हैं, इसका एस्टैब्लिशमेंट और साथ के साथ जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, तो ये दूसरा लेयर हो गया। और तीसरा है सर्विसेज, जो 3 सर्विसेज हैं, नेवी, आर्मी और एयरफोर्स, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो 3 लेयर हैं, तीनों लेयर मतलब पहला हो गया पॉलिसी मेकिंग से, दूसरा हो गया रिसर्च एंड डेवलपमेंट, और तीसरा हो गया एक इंप्लीमेंटेशन, क्योंकि जो सर्विसेज है वही तो इंप्लीमेंटेशन करेंगी। तो ये तीनों जब अलाइन हो जाते हैं तभी जाके हमारा आप कह सकते हो कि जो प्रिपेयर्डनेस होगा वो काफ़ी अच्छा हो पाएगा। तो आगे इन्होंने क्या डिस्कस किया है, हर एक लेयर के बारे में इन्होंने डिस्कस किया है और बताया है कि इंडिया किस तरह से आगे बढ़ रहा है। तो आगे आप यहाँ देख सकते हो, बताया है इन्होंने सबसे पहले लेयर के बारे में बात किया है। तो सबसे पहला लेयर हमारा पॉलिसी से रिलेटेड था जो कि होगा डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो सेटिंग अप किया गया है डीएमए और क्रिएशन किया गया है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के पोस्ट का, तो यह एक तरह से क्यों है, तो यह एक तरह से सिनर्जी बनाने के लिए किया गया है और मोस्ट फंडामेंटल चेंज की तरह आप इसको मान सकते हो। इससे होगा क्या, तो जो भी हमें मॉडिफिकेशन और ट्वीकिंग करने की जरूरत पड़ेगी इन the service जब हम वॉर की तरफ जाते हैं, तो इससे हमारे जो एक तरह से चेंज का जो स्पीड है और चेंज का जो एक तरह से आप कह सकते हो रिएक्शन है वो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा फास्ट होगा और हम लोग को जो भी एक प्रॉब्लम्स आएगी उसको हम लोग इजीली टैकल आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे उनका यही बोला गया है। और साथ के साथ आप देख सकते हो कि यह जो होगा इसके ऊपर में कोई भी एक्सटर्नल, इमोशनल, पॉलिटिकल और रेटोरिकल प्रेशर नहीं रहेगा। तो ऑब्वियसली पॉलिसी मेकिंग में हमारा आप देख सकते हो कितना इंपॉर्टेंट एक पार्ट यह हो गया। पहला जो हमारा जो चीज़ का स्लाइस है या फिर लेयर है वो एक तरह से एड्रेस हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे आगे इन्होंने फिर R&D के ऊपर में डिस्कस किया हुआ है। तो R&D का इन्होंने बताया है कि किस तरह से हम देख रहे हैं कि जो डेवलपमेंट हो रहा है कंप्यूटर प्रोसेसिंग का, स्मार्ट म्यूटिनेशन, फिर कैपेबिलिटीज एक तरह से बढ़ रही है, फिर मिसाइल्स की कैपेबिलिटी बढ़ रही है, हर चीज़ में कंप्यूटराइज्ड चीज़ें यूज़ हो रही हैं, ड्रोन्स यूज़ हो रहे हैं। तो इनसे हो क्या रहा है, तो ऑब्वियसली हमारा अगर आप देखोगे तो R&D sector है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा खासा इंप्रूव हो रहा है और हम लोग कोशिश भी यही कर रहे हैं कि जितना ज़्यादा उसको इंप्लीमेंट कर सके तो वो इंप्लीमेंट करें। तो यहाँ पे वही है कि जो वार फाइटिंग इक्विपमेंट्स है उसकी क्वालिटी एक तरह से इंप्रूव होने लगी है R&D के कारण। और इसके अलावा हम कह सकते हैं कि अब मतलब हमारा जो मिलिट्री है और हमारा जो डिफेंस है वो काफ़ी ज़्यादा डिजिटाइज होने लगा है अचानक से। तो यह जो एक इंप्लीमेंटेशन है यह सेकंड लेयर को एक तरह से इंप्लीमेंट कर वो कर दिया, एड्रेस करने का काम कर रहा है, ठीक है। और हमें क्यों ज़रूरत है राइट इक्विपमेंट्स की, तो हम ऑलरेडी जानते हैं कि टेररिस्ट एक्टिविटीज़ जो है वो जम्मू एंड कश्मीर में फैला हुआ है, चाइना के साथ हम ऑलरेडी प्रॉब्लम्स झेल रहे हैं और जो चाइना पाकिस्तान नेक्सस है वो भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, तो ये भी एक इशू आ गया है। इस कारण से हमें जो सेकेंड वाला पार्ट है, सेकेंड लेयर है, उसको भी इंप्रूव करने की ज़रूरत है। अब लास्ट जो यहाँ पे हम लोगों ने देखा था जो वो है थ्री सर्विसेज के बारे में। तो थ्री सर्विसेज को एड्रेस करने के लिए एक तो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का पोस्ट वो तो है ही, इसके अलावा यहाँ पे बोला जा रहा है कि थिएटर कमांड बनाने की। तो थिएटर कमांड से क्या होगा, ऑब्वियसली जो थर्ड पॉइंट यहाँ पे इन्होंने बताया वो भी एड्रेस हो जाएगा। अब यहाँ पे आप आगे देख सकते हैं कि किस तरह से इन्होंने बताया है कि जो मतलब अगर आप देखोगे जो थिएटर कमांड बनाएगा तो थिएटर कमांड से होगा क्या कि एक पर्सन के पास कैपेबिलिटी आ जाएगी कि वो तीनों सर्विसेज को एक तरह से हैंडल करने का और तीनों सर्विसेज को के बीच में कोऑर्डिनेशन बनाने का काम ईजिली कर पाएगा। तो ऑब्वियसली ये भी एक जो हमारा प्रॉब्लम हुआ करता था इसको भी एड्रेस कर दिया जाएगा और इसका बेनिफिट बहुत ज़्यादा मिलने वाला है आगे सिनेरियो में, क्योंकि हमेशा होता है कि पॉलिसी पैरालिसिस के कारण बहुत सारा जो सिनेरियो है वो अटक के रह जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तीनों जो लेयर्स हैं, अगर तीनों लेयर्स एक साथ अलाइन हो जाती हैं तो हमारा जो डिफेंस प्रिपेयर्डनेस है वो कितना ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आगे इन्होंने वही चीज़ें डिस्कस की हैं कि अगर ये तीन सर्विसेज को अगर आप देखोगे और इसको एक तरह से आप इंफ्यूज़ करोगे जो बाकी दोनों स्लाइसेज हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट करने वाला है। और आगे यहाँ पे आप इन्होंने बोल रहे हैं कि जो पॉलिटिकल, सिविल और मिलिट्री लीडरशिप है इनको ज़रूरी है कि यह अपना जो मतलब फीट है उसको फर्मली ग्राउंड पर रखें और जो भी होल्स आ रहे हैं या चीज़ के बीच में इसको अलाइंड रखें। ऑब्वियसली अलाइंड रखेंगे तभी तो हमारे भी जो भी मतलब अलग अलग डिपार्टमेंट्स है और अलग अलग जो डिफरेंट यहाँ पे आप लेयर्स देख रहे हो इसके बीच में कोऑर्डिनेशन बना रहेगा। तो यहाँ पे इन्होंने एंड में यहाँ पे इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से एक पैराफ्राइज किया है, किनका है यह, तो डेंग जियाओपिंग द्वारा दिया गया है। यह हम लोग ऑलरेडी जानते हैं, चाइना से रिलेटेड है यह। तो इन्होंने क्या बोला है, इन्होंने बोला है shun publicity and build capability first. Capability यहाँ पे बनाने की बात कही गई है और शन पब्लिसिटी, तो हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा था कि किस तरह से उन्होंने चाइना के बारे में क्या किया था, तो चाइना की डेवलपमेंट में उन्होंने हेल्प किया था और वो चाइना को आगे कभी भी फोर फ्रंट पे नहीं रखे कि उन्होंने क्या क्या चीज़ें अचीव की हैं। वो हमेशा से बैकफुट पे रहते थे और अपने आप अपना जो इंटरनल डेवलपमेंट था वो इंटरनल डेवलपमेंट करते चले जाते थे। तो इससे क्या हुआ कि ऑब्वियसली चाइना जब सामने खुल के आया तो सभी एक तरह से देखते रह गए। तो यही यहाँ पे इनका कहना है कि shun publicity and build capacity first. तो ये बहुत ही अच्छा आर्टिकल है अगर आप देखोगे डिफेंस प्रिपेयर्डनेस और डिफेंस रिफॉर्म्स के हिसाब से, और इस कारण से आपको इस जो पर्टिकुलर आर्टिकल है जरूर पढ़ना चाहिए। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट छोटू आर्टिकल पे चलते हैं। तो यह जो छोटू आर्टिकल है यह वापस से यूएस चाइना के बीच में टेंशन के बारे में है, तो हम लोग इसको ज़्यादा डिटेल में नहीं देखेंगे क्योंकि हम लोगों ने ऑलरेडी विजय गोखले जी का जो था वो एडिटोरियल को काफ़ी डिटेल में एक तरह से डिस्कस किया है। अब यहाँ पे इन्होंने वही चीज़ें स्टार्ट की हैं कि अगर आप देखें तो यूएस और चाइना को ज़रूरत है कि म्यूचुअल ट्रस्ट को बनाए जिससे जो कोल्ड वॉर का सिचुएशन है वो हैंडल हो पाए। अब यहाँ पे हम लोगों ने सारी चीज़ें देख ली हैं ऑलरेडी कि किस तरह से डोनाल्ड ट्रंप ने उन्होंने ट्रेड वॉर स्टार्ट किया था जिससे अभी भी हम लोग जूझ ही रहे हैं और अभी रेगुलर अटैक्स होता है कोविड-19 से रिलेटेड और साथ के साथ हांगकांग वाला इशू भी अभी आ ही गया है। तो ये सारी चीज़ों से क्या हो रहा है कि न्यू कोल्ड वॉर एरा एक तरह से बनते चला जा रहा है और हमेशा से अगर आप देखोगे तो रिपीटेड टारगेटिंग किया जा रहा है यूएस द्वारा चाइना को। तो ऑब्वियसली इससे हो क्या रहा है कि हम लोग सभी कंट्रीज जो एक्स्ट्रा कंट्रीज हैं जो कि यूएस और चाइना के अलावा हैं, तो उनके अंदर एक इस तरह का फियर बैठा हुआ है कि यह जो ट्रेड वॉर है ये उनको ऑब्वियसली इफेक्ट करेगा और हम लोग जानते हैं इफेक्ट करेगा भी। तो यहाँ पे ज़रूरत क्या है, तो जो भी डिस्प्यूट्स हैं इसको रिजॉल्व किया जा सकता है थ्रू टॉक्स एंड कोऑपरेशन। पर वही है कि अब अगर टॉक्स और कोऑपरेशन के जो भी करते हैं और एग्रीमेंट बनाते हैं उसको फॉलो नहीं करेंगे तो फिर बेनिफिट नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो प्रॉब्लम क्या है, तो the larger problem US के पास यह है कि ओवरऑल अप्रोच जो है वो चाइना की तरफ कैसा है उनका। और अगर आप देखिएगा तो यह समय के साथ जब जैसे ही यूएस के प्रेसिडेंट ट्रंप बने हैं तब से यह हॉस्टाइल होता चला आया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि कौन से कौन से प्रॉब्लम्स एक तरह से एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो आप देख सकते हो कि टेक्नोलॉजी का एक प्रॉब्लम है, फिर ये जो हांगकांग वाला इशू है वो, फिर पैंडेमिक वाला इशू है। तो ये सारी चीज़ों से क्या हो रहा है कि ऑब्वियसली इन दोनों का जो टेंशन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ते चला जा रहा है और हमें ऑलरेडी पता है कि आइडियोलॉजिकली काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है दोनों कंट्रीज़, तो ये भी एक बात है। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने ऑलरेडी देखा हुआ है। एंड हम लोग देख लेते हैं इसका कि एंड में यहाँ पे इन्होंने क्या बोला है। तो ज़रूरत यह है कि दोनों कंट्रीज़ जो हैं वो एक तरह से एक कॉमन कोर्स पे चढ़े और म्यूचुअल कॉन्फिडेंस जो गुम गया है उसको वापस से बनाने की कोशिश करें, जिससे जो कोल्ड वॉर वाला सिचुएशन है वह वर्ल्ड के ऊपर में उसको अवॉइड किया जा सके। और यहाँ पे इन्होंने एक और पॉइंट बोला हुआ है कि अगर आप देखिएगा कि जब यूएसएसआर ख़त्म हो गया और मतलब यूएसएसआर ख़त्म होने के बाद यूएसए का कोई कॉम्पिटिटर नहीं रहा, कोई राइवल नहीं रहा, तो उसके बाद वॉशिंगटन को आप देख सकते हो कि वो हमेशा से एनिमी ढूंढ रहा था और एनिमी उनको किन के फॉर्म में मिला, चाइना के फॉर्म में मिला। तो ऑब्वियसली वो हमेशा से री इंगेज करते आए हैं। तो यही है कि जो भी म्यूचुअल ट्रस्ट एक तरह से टूटा है उसको वापस से बनाने की यहाँ पे ज़रूरत बोली गई है।
इसके बाद जो नेक्स्ट एडिटोरियल है छोटू वाला, वो किलिंग गजा के ऊपर में है। हम लोग ऑलरेडी जानते हैं, ये सारे न्यूज़ आपने सुना ही होगा कि किस तरह से एक जो एलिफेंट थी, प्रेग्नेंट एलिफेंट केरला में, उसने एक मतलब फूड बॉम्ब कंज्यूम कर लिया, जिसके कारण मतलब हुआ क्या कि उनकी मतलब अचानक से तो मौत नहीं हुई, कुछ दिनों बाद, मतलब जैसा मैंने न्यूज़ में सुना है कि अराउंड 1 वीक बाद वो मौत हो गई और पानी में ही खड़े वो मर गए। तो वो जो इमेज था वो काफ़ी ज़्यादा मतलब ग्रीफ क्रिएटिंग इमेज था और बहुत सारे लोग एक तरह से डिस्टर्ब हुए हैं इस पर्टिकुलर चीज़ से। पर यहाँ पर अब आती है कि इसके ऊपर जो पॉलिटिक्स हो रहा है उसको अवॉइड करके हमें ज़रूरत है समझने की कि यह जो पर्टिकुलर चीज़ हुआ है यह क्यों हुआ है। तो अब ऑलरेडी आप जानते हो कि इसका जो सबसे बड़ा रीज़न है वह है कि ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट सबसे बड़ा रीज़न है। हम ऑलरेडी जानते हैं कि एक तरह से आप देखोगे तो कमर्शियल प्रेशर के कारण जो भी हैबिटेट है वो डिमिनिश होते चला जा रहा है और प्रॉब्लम्स जो है वो एक तरह से बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। हमारी डिपेंडेंसी भी फॉरेस्ट में काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है और अगर आप देखोगे तो जो भी एनिमल्स हैं उनको खाने पीने के लिए जो उनका एरिया है वो नहीं मिल पा रहा। तो उससे हो क्या रहा है कि वो ह्यूमन वाले एरिया में आ रहे हैं जहाँ पे जो भी चीज़ें जो उगा रहे हैं वो खाने की आदत खेलने के लिए आते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसी चीज़ को एक तरह से आप रीज़न बना सकते हो, बोल सकते हो कि जिसके कारण इनकी मौत हुई है और जो एलिफेंट की मौत हुई है। अब यहाँ पे इंडिया का इन्होंने बताया है कि अगर आप इंडिया का देखोगे तो इंडिया में अराउंड मतलब ऐसा नहीं है कि एलिफेंट्स का नंबर कम है, अराउंड 30,000 के अराउंड आप एनिमल्स को कह सकते हो। आगे यहाँ पे इन्होंने बताया है कि आप देखोगे जो यूनियन इन्वायरमेंट मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर हैं तो उन्होंने इन्वोक किया इंडियन कल्चर को। जब उन्होंने बताया इस पर्टिकुलर चीज़ के बारे में डिस्कस करने, जब प्रेस कॉन्फ्रेंस किया तो उसमें उन्होंने इन्वोक किया कि जो भी केरला में हुआ है यह एक इंडियन कल्चर को इन्वोक करके इन्होंने बताया। और ज़रूरत क्या बोला इन्होंने कि मतलब साइंटिफिक कल्चर और एक तरह से रेडीनेस लैक कर रहा है। अब यहाँ पे इनको वही चीज़ है ज़रूरत अभी के अगर मैटर को समझा जाएगा और इसका जो बेसिक रीज़न है उसको समझा जाएगा तभी जाके यह इस तरह के प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट किया जा सकता है। और ऐसा नहीं है कि यह जो एलिफेंट्स का मौत है यह पर्टिकुलरली यहाँ पे ही हुआ है। आप ऑलरेडी बहुत सारे न्यूज़ में सुनते आए होंगे कि किस तरह से रेल की पटरी पे आके मर जाते हैं या फिर जो भी इलेक्ट्रिक फेंसिंग होती है उसके कारण मर जाते हैं। तो अगर आपको ध्यान में होगा तो एक बी प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था, प्रोजेक्ट बी जिसको बोलते हैं, तो वो उसी के लिए स्टार्ट हुआ था जिससे जो भी एनिमल्स हैं और जो भी एलिफेंट्स हैं उनको भगाया जा सके। तो आप उससे रिलेट कर सकते हो यहाँ पे, और जब अगर आप आंसर लिख रहे होगे तो वहाँ पे आप इस पर्टिकुलर पॉइंट को जरूर ला सकते हो। तो यहाँ पे आगे इन्होंने वही बताया है कि अगर आप देखोगे कर्नाटका के केस में तो 60% अगर एलिफेंट का डिस्ट्रीब्यूशन है वो एनकाउंटर करता है आउटसाइड प्रोटेक्टेड एरियाज, और केरला के केस में देखोगे तो केरला में हमेशा एक तरह से आपको कॉन्फ्लिक्ट मिलेगा ही। तो यही चीज़ यहाँ पे इन्होंने वही बताई है कि हमें ज़रूरत क्या थी, तो हमें माधव गाडगिल कमेटी जो रिपोर्ट दिया गया था तो उसके ऊपर ज़्यादा फोकस देकर उसको इंप्लीमेंट करने की ज़रूरत थी। अब माधव गाडगिल कमेटी का रिपोर्ट में क्या था, तो उन्होंने बेसिकली कोशिश किया था बोलने का कि वेस्टर्न घाट को अगर हम लोग इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया के तरह में अगर वो कर देते हैं, क्लासीफाई कर देते हैं, तो उससे बेनिफिट ये मिलेगा कि जो भी हमारा जो डिस्ट्रक्टिव डेवलपमेंट है उसको उससे वो बचाया जा सकता है वेस्टर्न एरियाज को, वेस्टर्न घाट को।
तो ऑब्वियसली इसके ऊपर अब आप पॉन्डर करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और यहाँ पे अगर आप देखिएगा कि सिर्फ एलिफेंट्स के ऊपर में नहीं, बाकी सारे जो एक तरह से आप कह सकते हो बाकी एनिमल्स के ऊपर में भी ये कॉन्फ्लिक्ट का जो सिनेरियो है इसके कारण उनकी डेथ हो जाती है। तो यहाँ पे अब हमें स्टेप क्या लेने की ज़रूरत है, तो यहाँ पे सेंसिबल कोर्स ओपन यह होने वाला है कंजर्वेशन माइंडेड गवर्नमेंट के लिए कि वो जो भी यह प्रॉब्लम है तो कोशिश इसको करे कि यह जो इंट्रूजन होने लगा है into the 5% of protected habitat, इसको एक तरह से मैनेज करे और ड्रॉप करे एक नया कंपनसेशन स्कीम फॉर फार्मर्स जो एक तरह से लूज कर देते हैं क्रॉप्स को एनिमल्स की तरफ। तो यह एक कंपनसेशन स्कीम रहेगा तो ऑब्वियसली फार्मर्स चूंकि उनका नुकसान अगर एक तरह से उनको भरपाई कर दिया जाता है तो उस केस में क्या होगा कि वो एनिमल्स की तरफ इतना इस तरह का कोई भी डिसीजन या इस तरह के मारने की कोशिश नहीं करेंगे, अवॉइड कर जाएंगे। अब यहाँ पे cultural shift to protect rather than prospect आगे बोला गया है यहाँ पे कि ज़रूरत है, और यहाँ पे ज़रूरत है कि जो भी एनरिच करें हम लोग पीपल को समझाएं कि हमें ज़्यादा ज़रूरत है बायोडाइवर्सिटी को सेव करने की। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। और यहाँ पे आप कह सकते हो कि अब आइडियोलॉजिकल एक तरह से बन गया हुआ है ये सिनेरियो, और ज़रूरत क्या है तो हमें समझने की ज़रूरत है कि एनिमल कॉन्फ्लिक्ट क्यों हो रहा है और फिर उसको उससे रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स हैं और जो भी सॉल्यूशंस हैं उसको एड्रेस करने की ज़रूरत है। अब यह जो एडिटोरियल है यह भी बहुत इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है। अब मैं आपको रीज़न बताता हूँ क्यों, क्योंकि इसमें इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से रीज़न मतलब इसमें इन्होंने रिलेट किया है कि किस तरह से एनवायरनमेंट हमारा रिलेटेड है एक मतलब हमारे से, ठीक है, पहली चीज़। और दूसरी चीज़ प्रोटीन डिपेंडेंसी जो रही है ह्यूमन की, वो किस तरह से कोविड-19 पैंडेमिक को जन्म देने वाला मान सकते हैं, ठीक है। तो हमारा वही है वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पे ये बहुत अच्छा खासा आर्टिकल है, तो इसको आप ज़रूर पढ़िएगा। तो यहाँ पे मैं आपको ऊपर ऊपर से आइडिया दे देता हूँ कि इसमें अंदर क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग जब भी कोई भी हम लोग वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 5 जून को मनाते हैं तो उसमें होता क्या है कि हम लोग सबसे पहला जो एक तरह से कॉल ये करते हैं कि हम लोग नेचर को प्रोटेक्ट करेंगे। पर वही है कि अगर आप देखोगे तो नेचर ऑलरेडी डिफेंसलेस नहीं है, नेचर के पास खुद का कंट्रोल रहता ही है। अब यह जो क्या है कोविड-19 पैंडेमिक है, ये क्या है एक तरह से रिटेलिएशन ही ना नेचर का, वो मतलब हम लोगों ने अपना तरीका रहने का चेंज किया है, तो इस कारण से ही हम लोग को यह जो प्रॉब्लम है उसको फेस करने की ज़रूरत पड़ रही है। तो यहाँ पे इन्होंने यही चीज़ बताया है कि नेचर खुद डिफेंसलेस नहीं है, वो खुद का प्रोटेक्शन खुद भी कर सकती है, और एक तरह से यह जो कोविड-19 पैंडेमिक है यह इसके थ्रू यही करने की कोशिश कर रही है। आगे यहाँ पे इन्होंने बोला है कि अगर आप देखिएगा तो जो प्रेजेंट सिनेरियो है, हम लोग क्या है, हम लोग का मैक्सिमम डिपेंडेंसी है हो गया हुआ है प्रोटीन के ऊपर में। और प्रोटीन हम लोगों को कहाँ से मिलता है, तो हमारे ऑब्वियसली प्रोटीन मिलता है, मिलने का एक सोर्स एनिमल्स है। अब ऑब्वियसली प्लांट और वो सारी चीज़ों से भी मिलता है, तो पर मैक्सिमम डिपेंडेंसी अगर आप देखोगे तो वो प्रोटीन के ऊपर में ही होता है। तो इससे हो क्या रहा है कि हम लोग एक तरह से फैक्ट्री फार्मिंग की तरफ ज़्यादा फोकस हो गया हुआ है। तो फैक्ट्री फार्मिंग का क्या कॉन्सेप्ट है, तो यहाँ बता रहे हैं कि लार्ज स्केल अगर आप देखोगे तो इंडस्ट्रियल एनिमल एग्रीकल्चर बढ़ते जा रहा है, किसका, तो मीट, एग्स, डेयरी का, और इसके इसी को इन्होंने फैक्ट्री फार्मिंग बोला है। और इससे हो क्या रहा है, तो इससे हम अगर देख सकते हैं तो जो हमारा प्लानिटरी हेल्थ है वो काफ़ी ज़्यादा रिस्की होता चला जा रहा है, और इसका मतलब अगर आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट भी बढ़ते जा रहा है। अब यहाँ पे United Nation Food and Agriculture Organization का इन्होंने यहाँ बताया है कि one of the two top और 3 most significant contribution to the most serious environmental problems, और यह किसको बोला गया है, तो फैक्ट्री फार्मिंग को ही इन्होंने बताया है, एड्रेस किया है।
अब यहाँ पे बोल रहा है कि हमारा जो नीड है एनिमल प्रोटीन का, और इसमें होता क्या है कि इसमें अगर आप देखोगे तो एनिमल्स को एक तरह से ब्रीड करना और एक तरह से फार्म करना, तो ये इसमें बहुत बड़े लैंड फार्म्स लगते हैं। उसके अलावा बहुत सारा क्वांटिटीज़ लगता है इन सारे एनिमल्स को रेस करने में, ग्रेस करने में और ग्रो करने में, जिससे बाद में उनको मतलब उनको फीड करने में, ये सारी चीज़ों में लगता है। फिर बाद में उनको कल करके जो है इस्तेमाल किया, मतलब हम लोग एज अ फूड इस्तेमाल करते हैं। तो वही चीज़ है यहाँ पे। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि it contributes more to climate change than emission from the entire transportation sector. मतलब ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर से जितना हम लोग एनवायरनमेंट को इफेक्ट करते हैं उससे ज़्यादा इफेक्ट आप देख सकते हो कि यह जो पर्टिकुलर हमारा फैक्ट्री फार्मिंग वाला है और हमारा जो एक तरह से कार्व करते हैं हम लोग एनिमल फूड के लिए, तो यह एक प्रॉब्लम है। अब आगे यहाँ पे इन्होंने वही बताया है कि जो भी अगर आप देखोगे सी फूड प्रोडक्शन का, वाइल्ड और फार्म सी प्रोडक्शन, तो इसमें भी आप देख सकते हो कि काफ़ी सिग्निफिकेंट इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन होता आया है। अब जिन लोग नॉन वेजिटेरियन है जैसे मैं भी हूँ तो ऑब्वियसली थोड़ा ऑफेंसिव है, पर ठीक है, इतना तो समझना ही पड़ेगा। तो आगे यहाँ पे इन्होंने वही सारी चीज़ें सजेस्ट की हैं कि अगर आप देखोगे तो यह भी एक तरह से बहुत अच्छा पॉइंट है कि एनिमल्स हैं वो सबसे बड़े अच्छे खासे सोर्स रहे हैं वायरल आउटब्रेक्स के, जैसे for example swine flu, avian flu. और यह जो रिसेंट आउटब्रेक हुआ है कोविड-19 का, यह भी हम कह सकते हैं कि ऑब्वियसली हम लोग जानते हैं कि जूटोनिक एक तरह से इसका सोर्स रहा है। तो यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि यह जो एक तरह से इसको हम लोग लास्ट प्लेनेटरी हेल्थ क्राइसिस नहीं मान सकते, और आने वाले सिचुएशन में भी, आने वाले फ्यूचर में भी और भी इस क्राइसिस आ सकते हैं। आगे यहाँ पे इन्होंने वही बोला है कि हम ऑलरेडी देख सकते हैं कि किस तरह से क्लोज कॉन्टैक्ट हो गया हुआ है ह्यूमन, एनिमल्स और माइक्रोब्स के ऊपर। तो ऑब्वियसली अगर जो लोग मतलब या एनिमल प्रोटीन का कंजम्पशन अगर कम करेंगे तो उनको थोड़ा बहुत बेनिफिट मिलेगा, पर ऑब्वियसली अगर कोई दूसरा पर्सन इन्फेक्ट होकर वो खाता है और इन्फेक्ट हो जाता है, फिर वो फैला देता है, तो फिर उस टाइम पे नॉन मतलब वेजिटेरियन बनने का कोई बेनिफिट भी नहीं है। ये मेरा अपना खुद का ओपिनियन है, ठीक है। अब आगे यहाँ पे देख सकते हैं आप कि किस तरह से food and land use coalition और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और जितने भी ईट लैंडसेट कमीशन है, तो ये एक तरह से क्या कोशिश कर रहे हैं, तो कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग किस तरह से प्रोटीन के सोर्स को एक तरह से चेंज करें और एनिमल के ऊपर में जो डिपेंडेंसी है उसको ख़त्म करें। तो इसके लिए ऑब्वियसली बहुत सारे रिसर्च वगैरह चल रहे हैं और कोशिश किया जा रहा है कि किस तरह से हम लोग आर्टिफिशियली जो प्रोटीन है इसको फॉर्म करें, ऐसी चीज़ों को बनाएं जो कि हमारा सेम टेस्ट दे, ठीक है। अब ये तो जो चीज़ें हैं ये दूसरी कंट्रीज़ में किया जा सकता है, जैसे फॉर एग्जांपल सिंगापुर और कनाडा का है कि वो लोग ऑलरेडी काम करना शुरू कर दिया है ऑल्टरनेटिव ऑफ प्रोटीन का। पर अगर आप देखोगे इंडिया के केस में, तो इंडिया के केस में यह जो है काफ़ी ज़्यादा स्मॉल इंडस्ट्री है as compare to US, Brazil, China. तो अभी बहुत सारा टाइम लगने वाला है इस चीज़ को और भी ज़्यादा डेवलप करने में। अब आगे यहाँ पे इन्होंने वही बताया है कि जो कोविड-19 का अगर आप पैंडेमिक देखो तो इसमें यहाँ पे इन्होंने वही बताया है कि हम लोग इस पर्टिकुलर सिचुएशन को हैंडल तो कर रहे हैं, पर इस केस में क्या हुआ कि काफ़ी अगर आप देखोगे तो काफ़ी इनएफिशिएंट प्रोटीन सप्लाई हो गया हुआ है। बहुत सारे लोगों को चिकन नहीं मिल रहा, बहुत सारे लोगों को और भी वेजिटेबल्स हैं जो एक्सेस नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पे इन्होंने आगे क्या बताया है, तो वही वे फॉरवर्ड उन्होंने बोला हुआ है कि फूड सिक्योरिटी एंड एग्रीकल्चर का अगर आप देखोगे एग्रीकल्चरल इनकम, तो यह नेशन का माना जाता है कि सबसे बड़ा चैलेंज होने वाला है आने वाले सिचुएशन में। तो वही है कि उस टाइम पर हमें जो प्रोटीन का एक तरह से वो है प्रोवाइड करने की चीज़ है और डिस्ट्रीब्यूशन है उसको बनाए रखने की बात है। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि अगर इंडिया का आप देखोगे तो इंडिया के पास अगर आप पहले सिनेरियो में वो माना जाता था कि लैंडलाइन में बहुत बहुत ही पीछे था, कभी लीडर नहीं रहा था। पर अगर आप प्रेजेंट सिनेरियो में देखोगे तो मोबाइल टेलीकम्युनिकेशन में वन ऑफ the मतलब अगर आप देखोगे तो सबसे चीप और मोस्ट कॉम्पिटिटिव एक तरह से फैसिलिटीज प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पे वही है कि सिमिलर अपॉर्चुनिटी है अभी इंडिया के पास में कि किस तरह से वो जो इंडस्ट्रियल एनिमल एग्रीकल्चर है उसको अच्छे तरीके से डेवलप कर सकता है और स्मार्ट और ऑल्टरनेटिव प्रोटीन इंडस्ट्री का सप्लाई है उसको भी बना सकता है फॉर अस और as well as for the rest of the world. तो यहाँ पे बहुत अच्छा एक आर्टिकल मिल गया आपको। अब हम लोग लास्ट आर्टिकल पे चलते हैं और मैंने इसमें indianexpress के जो आर्टिकल्स हैं उसको आज इंक्लूड नहीं किया क्योंकि और भी ज़्यादा लोड बढ़ जाता। तो अब कल से हम लोग फिर से indianexpress के आर्टिकल्स को भी इंक्लूड करेंगे। तो चलिए आप लोग लास्ट आर्टिकल देखते हैं। तो लास्ट आर्टिकल आप देख सकते हो यहाँ पे, तो ये सोशल मीडिया के ऊपर में है और यहाँ पे बताया जा रहा है कि are social media platforms the arbiters of truth. तो यह बेसिकली क्यों आया है, तो हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि ट्विटर का जो इशू हुआ है because of उन्होंने क्या किया, तो जो ट्रंप का जो एक जो दो ट्वीट्स थे तो उसको उन्होंने एक तरह से डिलीट कर दिया और बोला कि उसमें गलत फैक्ट्स दिए थे। तो इस पर फिर ट्रंप ने रिटेलिएट किया और रिटेलिएट करके उन्होंने बोला कि हम लोग सोशल मीडिया को और भी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके ऊपर डाल देंगे, अगर कोई भी और अदर यूज़र पोस्ट करता है तो it will be considered कि वो सोशल मीडिया रिस्पॉन्सिबल है उस चीज़ के लिए। तो इसी चीज़ को यहाँ पे इन्होंने डिस्कस किया है और यहाँ पे बहुत लिमिटेड आपको पॉइंट्स मिलेंगे, पर फिर भी मैंने आपको इसमें से थोड़े बहुत पॉइंट्स आपको बता देता हूँ। तो जो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है वो ये पूछा गया है कि हम लोग ऑलरेडी यह जो सिनेरियो है देख रहे हैं, तो इस केस में क्या हम लोग जो भी सोशल मीडिया है जैसे ट्विटर और फेसबुक, क्या इनको हम आर्बिटर ऑफ ट्रूथ मान सकते हैं? तो यहाँ पे इनका ये कहना है कि यह जो एक कॉन्सेप्ट है आर्बिटर ऑफ ट्रूथ मानने की, यह एक तरह से 100% मतलब बाकी सब्सक्राइबर और जो लोग हैं, जो यूज़र हैं, इंटरनेट यूज़र, ये उनके ऊपर ही डिपेंड करता है कि किस तरह से वो लेते हैं। क्योंकि अगर आप पर्टिकुलरली कंपनीज को देखोगे तो ट्विटर और फेसबुक कौन सी कंपनी है, प्राइवेट कंपनीज है, और प्राइवेट कंपनीज अपने आप को मान के चलती हैं उनका इंगेजमेंट क्या है, तो ऑब्वियसली उनका इंगेजमेंट इसलिए होता है कि वो बिजनेस बढ़ाने के बारे में सोचते हैं। तो जो भी उनका पोस्ट होगा या जो भी चीज़ें होंगी वो उनका इंगेजमेंट बढ़ाने का एक के लिए होता है rather than providing the truth. तो उनको हम लोग डायरेक्टली ऐसा तो नहीं कह सकते कि वो आर्बिटर ऑफ ट्रूथ है, पर हाँ वही है कि अगर सामने वाली जनता किस तरह से उसको परसीव करती है ये उनके ऊपर ही डिपेंड करेगा। तो यही चीज़ आप कह सकते हैं कि मतलब एक तरह से वो केयर नहीं करते कि उनका वो क्या मिल रहा है, डिसीजन मिल रहा है या क्या चीज़ें पोस्ट हो रही हैं, रादर वही है कि वो प्रायोरिटाइज करेंगे कि इंगेजमेंट कैसा हो रहा है ट्रूथ के साथ, तो उसको वो ज़्यादा एक तरह से वो देते हैं, मतलब तवज्जो देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आगे इन्होंने ये भी डिस्कस किया है आर्बिटर ऑफ ट्रूथ के बारे में कि यह जो है वो 4 फैक्टर से अराइज करता है, ठीक है। अब 4 फैक्टर से कौन से कौन से है, तो यहाँ पे इन्होंने कम्युनिकेशन डिसेंसी एक्ट जो यूएस का है उसके ऊपर में इन्होंने बताया। तो पहला यह है कि जो कम्युनिकेशन डिसेंसी एक्ट है इन यूएस, तो उसमें आप देख सकते हो कि जो इंटरमीडिएटरीज जो हैं उनको एक तरह से एम्पावर किया गया है रिगार्डिंग डिसीजंस जो कर सकते हैं रिगार्डिंग कंटेंट के बारे में। तो ये पहला हो गया कि यह एक फैक्टर हो गया कि हम लोग आर्बिटर्स ऑफ ट्रूथ जिससे डिसाइड कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पे बताया है कि जो भी एंटिटीज हैं वो प्राइवेट प्लेटफॉर्म्स हैं, तो ऑब्वियसली उनका जो पहला अगर रहेगा क्या होगा, ऑब्वियसली वो चूंकि प्राइवेट है तो वो चूज कर सकते हैं किस कंटेंट को वो दिखाना चाहें। तीसरा यहाँ पे पॉइंट इन्होंने बताया है कि गवर्नमेंट के ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं इनका रिलेशनशिप कैसा है गवर्नमेंट के साथ और कैसा कॉन्ट्रैक्ट में है, तो ये भी एक चीज़ डिसाइड करेगा। और चौथा है कि यहाँ पे प्रैक्टिकल कंसिडरेशंस, मतलब किस तरह से वो परसीव करते हैं, मतलब जो भी फेसबुक के एक तरह से हो गए, मार्क जुकरबर्ग हो गए या फिर डॉर्सी हो गए, तो ये लोग किस तरह से परसीव करते हैं सिचुएशन को, ये भी उनके प्रैक्टिकल कंसिडरेशन पे हो गया। तो इन चारों पॉइंट्स को मिला के इन्होंने बताया है कि इसी से हम लोग एक तरह से आर्बिटर ऑफ ट्रूथ का जो है डिसीजन ले सकते हैं। अब यहाँ पे आगे इन्होंने बताया है कि has their clout grown too much, मतलब फेसबुक और ट्विटर का जो देख रहे हैं प्रॉब्लम्स वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया हुआ है क्या। तो यहाँ पे वही है कि अगर आप देखोगे प्राइमरी इशू जो है, प्राइमरी इशू क्या है, तो प्राइमरी इशू है transparency, accountability in decision making, और जो भी एलिगेशंस लग रहे हैं बायस और डिस्क्रिमिनेशन के, यही सारे प्राइमरी इशूज़ हैं। अब यहाँ पे है कि ऐसा तो कर नहीं सकते ना कि इनके ऊपर सर्वेलेंस को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया जाए और हर एक पोस्ट को एक तरह से सेंसरशिप किया जाए। तो यहाँ पे यही चीज़ बोला गया है कि यह जो प्रॉब्लम है यह काफ़ी टाइम तक एग्जिस्ट करने वाली है और ज़रूरत है कि ओवर सेंसरशिप ना हो, ठीक है। अब आगे यहाँ पे इन्होंने जो पॉइंट डिस्कस किया है वो सेक्शन 230 के बारे में डिस्कस किया है, जो कि डिसेंसी एक्ट के बारे में है। तो इससे रिलेटेड मतलब हमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत नहीं है कि सेक्शन 230 किस चीज़ से रिलेटेड है। हाँ, आपको थोड़ा एक आइडिया दे देता हूँ। तो जो सेक्शन 230 है वो जो कि एक तरह से कम्युनिकेशन डिसेंसी एक्ट CDS का है, US का, तो ये बेसिकली रिलेटेड है टेक्नोलॉजिकल स्फेयर में जो भी इनोवेशंस होते हैं उससे रिलेटेड है। तो ऑब्वियसली इनोवेशंस अगर बढ़ता है तो उससे और भी चीज़ें आती हैं, डिफरेंसेज आते हैं। अब फॉर एग्जांपल सर्वेलेंस की बात ही यहाँ पे आ गई, तो सर्वेलेंस की बात अगर आ जाती है एक प्रॉब्लम वो भी क्रिएट होता है, और हम देख सकते हैं इंक्रिप्शन की भी बात ऑलरेडी उठी हुई है। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, तो ऑब्वियसली ये एक तरह से सेक्शन 230 का आप एक तरह से कह सकते हो कि उसी का किया धरा है इनोवेशंस के ऊपर में। और वही है कि अब हम लोग 100% इन सब चीज़ों के ऊपर में स्टॉप तो लगा नहीं सकते, तो यहाँ पे यही चीज़ों की समझने की ज़रूरत है। और वहाँ पे एंड में इन्होंने यही चीज़ बोला हुआ है कि ओवर सेंसरशिप को अवॉइड करने की ज़रूरत है, और हमें ज़रूरत है कि हम लोग एक तरह से इन जो भी कंपनीज हैं उनके साथ जो गवर्नमेंट है वो मतलब मिलजुल के ही चले, और जो जनता है उनको भी समझने की ज़रूरत है कि यह जो कंपनीज हैं ये प्राइवेट कंपनीज हैं, रादर देन उनको आर्बिट्रेटर्स ऑफ ट्रूथ मानने की जगह पे, ठीक है। तो हमने सारे आर्टिकल जो भी आज के एडिटोरियल्स थे उसको काफ़ी अच्छे तरीके से काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया। तो अब हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो को वाइंड अप करते हैं। I hope आपको ये जो पर्टिकुलर वीडियो है अच्छा लगा होगा। एक और चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगा कि जो एक वीडियो था कल का, मतलब जो कल का एडिटोरियल एनालिसिस है वो भी मैं कोशिश करूँगा कि अगर मैं डाल दूँ तो अच्छा रहेगा, क्योंकि कल के एडिटोरियल्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो हो सकता है आज डाल दूँ या फिर जब भी मुझे टाइम मिलेगा, पर मैं वो वाला वीडियो भी ज़रूर डाल दूँगा। और आपसे वही रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग प्लीज़ उस पर्टिकुलर वीडियो को भी ज़रूर देखें। तो चलिए अब हम लोग न्यूज़ एनालिसिस के वीडियो में मिलते हैं। So thank you so much for watching and thank you so much for supporting. Please comment section में कमेंट करते रहिएगा, तभी मुझे पता चलेगा, ठीक है। तो चलिए अब stay safe and study hard.